मह पहले काम सीखने तो दीशे, तो कर लोगे सीखने से कभी माना की हैं, बहुत जिवान लगाती है तुम, बहुत गलत है हर बात पर माई के जाना, अभी चली जाओ निशान्त, मुझे माई के जाना है फिर से माई के जाना है अच्छा कब जाना है अभी छोड़ दू क्या चलो आज छोड़ी देता हूं लेकिन उसके पहले तुमसे दो मिनट कुछ बात कर लो आओ बेटो फिर माने कुछ बोला है न लेकिन जब मा कुछ नहीं भी बोलती है तब भी तो तुम्हें बात बात पर माई के ही जाना होता है एक बात बताओ तुम्हारे मापापा तुम्हें नहीं डाड़ते थे क्या और जब डाड़ते थे तो तुम क्या घर छोड़ कर चली जाती थे तो तुम जो यहां हमेशा माई के जाने की रट लगाय रहती हो मतलब की साफ है तुम इसे अपना घर समझती ही नहीं मापापा को साथ ससुर समझती हो मापापा नहीं वो भी तो मुझे बहु समझते हैं बेटी नहीं बोलते तो तुम्हें अक्सर बेटी ही हैं, बेटी ये कर लो, बेटा वो ले आओ, बेटा चाय बना लो, तो फिर तुम उनके नजरों में बहु कैसे होई? बस अपनी सोच से, क्योंकि तुम्हें लगता है कि तुम मुझ से शादी करके इस घर में आई हो, तो लोग तुम्हें बहु मानते हैं, बेटी नहीं, माबाप अपने बच्छों को नहीं डाटेंगे, तो किसे डाटेंगे? पडोसी को? नहीं ना? टाटने का यह मतलब नहीं होता है कि लोग तुम से नफरत करते हैं, तुम्हें नीचा दिखाना चाते हैं, या फिर तुम्हें जलील करते हैं, बलकि यह होता है कि वो लोग कई बारी अपने गुस्से को काबू नहीं कर पाते, तो कुछ भी बोल जाते हैं. दुनिया का कोई भी माता-पिता दिल से बुरा नहीं होता है, बलकि एक उम्र होती है जिसमें फिर हम लोगों को उनके हिसाब से अड़जस्ट करना होता है, अब तुम्हारी और मा की उम्र सेम तो नहीं है ना? तो अगर इस उम्र में कोई इंसान चिर्चिड़ा होता है, उसे गुस्सा जल्दी आता है, या फिर वो गुस्से में कुछ ज़्यादा बोल जाता है, तो हम घर छोड़कर तो नहीं चले जाएंगे ना? बलकि वहाँ पे अपनी समझदारी दिखाएंगे, ना कि उनसे जबान लड़ाएंगे, उनको उल्टा जबाब देएंगे, अब बस एक मिनट के लिए तुम खुद को मा की जगव पे रख करके देखो, कि तुम उनकी जगव पे होती तो क्या करती, शायद वही जो माने किय माता-पिता की डांट को अगर दिल से लगाओगी, तो कभी जी नहीं पाओगे, और उनकी डांट को अगर सीख की तरह लोगे, तो जिन्दगी में फिर बहुत आगे जाओगे ग्यान जादा हो गया शायद, चलो तुम माई के छोड़ाओ नहीं जाना मुझे माई के, यही मेरा घर और यही रते मेरे माँ पापा, मैं माँ के पास जा रही हूँ बड़ी जल्दी समझ गई, काश तुनिया के सभी लोग ऐसे ही समझ जाए, तो हर घर स्वर्ग होगा कुछ नहीं रखा है तेरा मेरा में, किसी से मन मुटाओ में, अगर आपके पास कोई परिवार है ना, तो आप बहुत मसीव वाले हैं, खुश किसमत है फैमिली की वैलियो उनसे पूछिए जिनके पास कोई परिवार ही नहीं है इसलिए हमेशा घर परिवार के साथ खुश रहिए, उन्हें विखेरना नहीं, संजोना सीखिए वीडियो ने दिल जीता है, तो पेज को फॉलो जरूर कीजेगा, ताकि और भी अच्छे अच्छी वीडियो हमेशा मिलती रहे निशान्त पर अपना प्यार बनाए रखिएगा, जैहिंद